हेलो फ्रेंट्स आज हम 2017 तचेस ये कोरियन मिस्ट्री दिलर मुए एक्स्प्रिंट करने वाले हैं इस मुवी में एक बुड़े लाइनलॉड के बिल्डिंग से एक लड़की गायब हो जाती है इसी शहर में एक सिरियल किलर भी है तो इस लड़की को बचाने के लिए ओल्ड डिटेक्टिव के साथ मिलकर ये सिरियल किलर की हंड पर जाते है बहुत इंटरस्टिंग है मुवी है तो चले इसका इस्प्रिंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती और हमें दीखता है कि सिरियल किलर एक बुड़े आदमी को मार देता है यहाँ पर वो इस तरह से सब चीज़े रखता है कि लोग को लग है कि इसकी नैचरल डेत हुई है इसके बाद हम अमारे में क्यारेक्टर दियूक को देखते है यह एक बुड़ा लैंड लॉर्ड है यह अकेला ही रहता है इसे डाइविड इस भी है यह एक बुड़ा ही आदमी होता है जिसका नाम होता है चाओ चाओ ने दो-तीन महीनों से रेंड पे नहीं किया होता है तो देखक उसे अब मांग रहा होता है चाओ कहता है कि मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ वो ज़रा बिमार है इसलिए ओ दे नहीं पा रहा देवक कहता है कि कुछ भी करो पर मुझे रेंट मिल जाना चाहिए तुम तुम्हारे संसे क्यों ने मांगते वो तो अमेरिका में है तुम उससे पैसे मांग सकते हो यह हम देखते हैं कि चाव के साथ उसके कुछ कोवरकर्स है यह बिमार है तो इसे मिलने के लिए वो आई है देवक बहुत स्टिकली बात कर रहा था तो यह कहती है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो यह रेंटी तो बाकी है न वो तुमें दे देगा देवक कहता है कि तुमें इतनी सिंपती आ रही है तो तुम क्यों नहीं देती है इसके बाद देवक वहाँ से चला जाता है वो आगे सिटी में आता है तो ब्रीज के पास पुलिस को डेट बॉड़ी मिली हुई होती है वहाँ बहुत सारे लोग होते है और देवक ये देखने के लिए जाता है यहाँ पर उसे एक लड़की दिखती है यह भी उसकी बिल्डिंग में रहती है यह उससे भी रेंड मांगता है यह हमारे मेन कैरक्टर है और इसका नाम होता है सू शू कभी भी रेंड टाइम पर नहीं देती इसी वज़े से देवक उससे अब मांग रहा होता है देवक को उसका नाम ही पता नहीं होता वो हमेशा उसे अपार्मेंट 205 ही बुलाता है इसके बाद सू कहती है कि वो जल्दी से पे कर देगी और वहाँ से चली जाती है उसके बाद हम देखते है कि सीटी में और एक बुड़े आदमी की डेथ हो चुकी है नेकसिन में देवक सीटी में एक शॉप पर आता है यह भी शॉप वही ओन करता है और इसने मीन को रेंड पर दिया है देवक में को पसंद करता है तो उससे बहुत यह अच्छे से बात करता है में उसे वेलकम करती है और उसे सैंड्विच भी ओफर करती है यह बुड़ा है तो यह सैंड्विच खाने से उसे तकलिफ होती है पर फिर भी यह सैंड्विच भो ले लेता है यहाँ पर हम देखते हैं कि एक बुड़ा अदमी आता है उसके साथ उसकी वाइफ होती है जो विलचेर में है यह देखकर मीन देवक से कहती है कि कितनी फॉर्चुनेट है इसका पती है इसका कितने सालों से खायाल रख रहा है इनकी जोड़ी बहुत ही रोमेंटिक है देवक बात करता है तो उन्हें लगता है कि नेचरल डेथ है रात में देवक जब घर पर आता है तो फिर से चाव से मिलने के लिए आता है वो देखता है तो चाव बहुत सारा खाना उसने लाया होता है चाव रूम में आता है तो उसके हाथ में बियर वेगर होती है देवक कहता है कि जो old man मर रहे हैं यह सब serial killer का काम है 30 साल पहले इसी तरीकी का case उन्होंने handle किया था और यह pattern में आप हो रहा है पहले 3 old man मरेंगे और इसके बाद लड़िया मरने वाली है चाओ केता है कि हम सब बुड़े लोग चर्ज आते है वहाँ पर 2-3 दिनों से मुझे एक homeless बुड़ा आत्मी दिखनी रहा serial killer हमेशा उनी लोग को target करता है जिनके आगे पीछे कोई नहीं है इसे लग रहा है कि अब वो मर गया होगा देवक उस पर जादा भेलिवनी करता और वहाँ से चला जाता है इसी building में Sue भी रहती है Sue अपनी friend के साथ बात करी होती है उसके पास इस मन के rent के लिए भी पैसे नहीं है उस सारे पैसे अपनी मदर को भेज़ देती है उसकी roommate उसे कह रही होती है कि तुम ऐसा मत किया करो तुम सारे पेसे अगर तुम्हारी मदर को दे दोगी तो तुम्हें क्या रहेगा ये सब देवक भार से जाते जाते सुनता है राद में हम देखते हैं कि चाओ का मर्डर हो जाता है सुबा फिर से देवक को सू दिखती है उसे कहता है तुम हमेशा तुमाने रूममेट के साथ ही रहती हो अब मैं रेंट बढ़ाने वाला हूँ यह मना करे होती है और वहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में यह फिर से चाओ को देखनी के लिए जाता है तो उसकी बॉड़ी उसे दिखती है चाओ ने सुसाइड कर ली है इस तरीकी का सेट अप सिरियल किलर ने बनाय हुआ होता है थोड़ी देर में चाओ के साथ काम करने वाली कोवर कर भी वहाँ आ जाती है जब पुलिस इंवेस्टिकेशन होती है तो यह दोनों कहती है कि चाओ को हमेशा देवक प्रिशराइज करता रहता था इसी वज़े से चाओ ने सुसाइड कर ली होगी यह बाते सब लोग सुन रहे होते है चाओ को ही सब लोग अब ब्रेम करने लग जाते है देवक हमेशा जिसमें इसमें खाना खाता है वहाँ जब वह जाता है तब उसे खाना देने से मना कर देते है सब देवक पर बहुत ही गुस्सा है वो मीन के रेस्टोरन में भी आता है पर आज रेस्टोरन बन होता है सुख अपने boss के बाद जाती है और उससे कुछ advance मांगती है उसने सब पैसे अपनी मदर को भीज दिये है उसका boss उसे मना कर देता है इसके बाद वो देवक के पास आती है देवक को कहती है कि अवो रेंड पे नहीं कर पाएगी वो घर खाली कर देने वाली है देवक से deposit लेकर पर वो चली जाएगी, देवक को लगता है कि चाउने सुजाइड कर ली है, तो ये भी उसे ही दोज दे रही है, ये उसे पूछ लेता है, सुकेती है, ये मुझे पता है कि तुम्हारी वज़े से ऐसा नहीं हुआ है, हम सब को पता है, कि तुम रव बोलते हो, पर तुम दिल क साफ हो, कोई रेड ने दे बाया, इसी वज़े से किसी को भी तुमने घर से बाहर आज तक नहीं निकाला है, इसका घर छोड़ने का रीजन अलग है, ये वो देवक को समझाती है, ये देवक पर बिलीव करती है, देवक चाउने ऐसा क्यों क्यों होगा, ये देगने के अलगा था, कि उसे मिलने के लिए उसका फ्रेंड आने वाला है, ये वही उसका फ्रेंड है, पाग भी डिटेक्टिव ही था, पाग को जब मालूम होता है कि चाउने सुसाइट कर ली है, तो वो बिलीव नहीं कर पाता, वो देवक से कहता है, कैसा हो इनी सकता, चाउसे मिल कि उसके पीछे सिरियल किलर है, ये बाहर जाने के लिए बहुत ही स्टागल करती है, पर ये किलर उसे बेहोश कर देता है, देवक का रूम सूख के रूम के नीचे ही है, उसे कोछ आवाजे सुनाए देती है, तो देखने के लिए जा रहा होता है, तो दरवाजा खोलने रह तो अपनी चावी से उख खोलना जाता है तभी वहाँ आसपास के लोग उसे रोख लेते है वो कहते हैं कि तुम्हारी वज़े से चाव मरा है और रेन के लिए अब रात में भी तुम लोग को परेशान कर रहे हो ये वहाँ से उसे निकल जाने के लिए कहते है देवक भी चला जाता है नेक्स दिन देवक जब मिन से मिलने के लिए जाता है तो वहाँ डिरिक्ट्व पार्क होता है देवक कुछ से बात ने करने होती पर पार्क उसके टेवल पर आकर बेट जाता है वो कहता है कि जिस तरह से 30 साल पहले मर्डर हो रहे थे उसी तरीके के murder ये हो रहे है अब इस pattern में एक लड़की मरने वाली है जिसके long hair सुंगे देवक को सू की याद आती है और वहाँ से चला जाता है जब वो फेसे सू के रूम में चेक करने के लिए जा रहा होता है तो वहाँ एक लड़का होता है जो जबर्दसी अंदर गुसरा होता है देवक जब इसे spot कर लेता है तो वहाँ से भागने लग जाता है देवक भी अपनी स्कुटी पर उसका पीछा करता है इसके पीछे-पीछे आ गया जाता है तो एक दंडे से देवक को बेहोश कर देता है ये एक गली गुंडा है तो उसकी गैंग वो लेकर आता है देवक से सब पैसे वगराव चीन देते है डिटेक्टू पार्क भी बुढ़ा ही है और फिर भी इनसे भीट जाता है सब को बहुत मारता है तब इस लड़के से पुछता है तो वहाँ कर क्या रहे थे ये लड़का कहता है ये सू की फ्रेंड मेरी गल्ल्फ्रेंड है वो एक दो दूनों से मेरे फोन नहीं उठा रही ये इसके लिए वरीड था इसलिए घर में घुछ रहा था अब देवक और पार्क ये दोनों सू के घर में घुछ जाते है पार्क जब अबर्मेंट देखता है तो सू की फ्रेंड की बाड़ी फ्रेज में होती है देवक को ये देखकर बहुत ही सद्मा लगता है इससे लगता है कि ये सू ही होगी पार्क उसे कहता है कि सू की वहाँ बॉडी नहीं है इसका मतलब है सू अभी भी जिन्दा है देवक फिर पुलिस को कॉल लगा रहा होता है पर पार्क उसे रोक लेता है पार्क उसे कहता है कि सू अभी भी भी जिन्दा है पर अगर हमने पुलिस को इन्वॉल किया तो सिरियल किलर जल्दी ही उसे मार देगा पार्क कहता है कि हम दोनों को मिल कर अब उसे ढूंडना चाहिए देवक बहुत सालों से इस शेहर में रह रहा है तो उसे इस शेहर के बारे में सब कुछ पता है और पार्क डिरेक्टिव था तो ये दोनों मिलकर सिरेल किलर को ढून सकते है चाओ ने इस सिरेल किलर की जो भी सब इन्वेस्टिकेशन की थी वो उसने एक नोट में रखी थी ये डोट बूग पार्क देखता है वहापस सब सस्पेक के नाम होते है राद में पार्क और देख जब दिनर करते है तो देख कहता है कि अगर मैंने उसे देखा होता तो मैं अभी उसे मार डालता पार्क अब अपनी पिछली स्टोरी सुनाता है जब 30 साल पहले इस केस को इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तब उसने सिरियल किलर को देखा था वो कहता है कि गाड़ी में चाओ और उसका बॉस था बॉस जब इस किलर का पीछा करने लग गया तो किलर ने बॉस को इमार डाला पार्क जब आया तो उसने किलर को भागते वे देखा था सिर्फ किलर की आखी उसने देखी है पाक कहता है कि मैं सिर्फ उसकी आखों से उसे पहचान लोगा जाओ के डायरी के सब सस्पेक्ट को इन्वेस्टेशन करने के लिए देवक और पार्क अब घुमते है दोनों जब मिन के रेस्टोरन में होते है तब पाक देवक से कहता है कि मिन को भी इस सिर्फ किलर ने पकड़ा था वो उसे मारने वाला था पर मिन वहाँ से भाग गई थी पाक कहता है कि इस बारे में बात करना उसके लिए हार्ड हो सकता है फिर भी पाक उससे बात करना जाता है पर देख उसे वहाँ से उठा कर बाहर लेकर आता है यह जब बाहर आते हैं तब डॉक्टर्स का कैम चल रहा होता है यहाँ पर एक बुड़ा डॉक्टर अपनी वाइब जो विल्चेर में है उसे लेकर यहाँ वॉलेंडियर करता है जब पार्क इसे देखता है तो यह कहता है कि बहुत इसस्पीशेस है सीरियल किलर हमेशा इसे तरीके से वॉलेंडियर करते है इसे दूर से ही देखता है पर इसे लगता है कि यही सीरियल किलर हो सकता है इसके आखे चेक करते हैं और कहते हैं कि मिरी आखो में आख डाल कर देखो तभी इस doctor की wife toilet कर देती है इसके आप कपड़े वेगर है doctor को ही change करने पड़ेंगे तो उसके wife को लेकर वहाँ से चला जाता है सू अभी भी जिन्दा है और किड्नापर ने उसे एक बेस्मेंट में बान कर रखा है सू को उसने कुछ आइवीज भी लगाई है कुछ टीटमेंट सू पर चल रही है पाक का शाख 100% इसी डॉक्टर पर है ये देव को कहता है कि मैं डॉक्टर को फॉलो करूंगा और तुम उसके घर में कुछ जाना देव क लॉक्ट्रम स्मीथी होता है तुँसे घर में जाने में कोई प्रॉलम नहीं आती घर में जाकर डॉक्टर की वाइफ को देखता है चलने की कोशिश करती है पर ये पूरी पैरलाइस्ट होती है यह कुछ भी बोल नहीं सकती घर जानते हुए बैक यार्ड में एक शेड देखता है शेड को खोलने की कोशिश करता है पर इसमें एडवांस लॉक होता है पाक डॉक्टर का पीछा कर रहा है पर डॉक्टर अब घर जाने के लिए रेडी हो जाता है पाक डॉक्टर को कॉल लगाता है पर इक कॉल नहीं लगता पाक डॉक्टर का पीछा कर ही रहा होता है पर पहले उसने जो इस लड़की को मारा था उस लड़के ने पूरी अब उसकी ग्याइंग लाई है वो पार को मारने वाला है पाक सब लड़कों से लड़ता है पर लास्ट में ये लड़का पाक के पेड में चाको गुसा देता है देवक डॉक्टर के घर पर दोर खोलने कोशिश कर रहा है पर एक कर नहीं पार रहा हुता तब ये डॉक्टर वहाँ जाता है ये उसे पुछता है कि तुम हो कौन ड्योग कहता है कि मैं सो को ढून रहा हूँ ड्योग को सक जाता है कि ये पुलिस को क्यों नहीं बुला रहा उसे ये भी पुछता है कि इस शेड में क्या है ड्योग और द्योग दोना लड़ाई करने लग जाते है तब वहाँ पार्क भी आ जाता है यह injured है पर इसने आप गन लाई हुई है यह डॉक्टर को एक जगा बेटने के लिखेता है दियोग जब अंदर जाता है तो वहाँ OPM की बाग होती है याने कि ड्रक्स के पोधे होते है डॉक्टर अपने सफाई में कहता है कि प्लीज इसे पुलिस को मत पताना मैं मेरी वाइफ के लिए सब उगाता हूँ वो पैरलाइस्ट है तो उसे हेल्प की ज़रूरत है उसे में ड्रक्स देता हूँ तो उसे ज़रा रिलाक्स मेसूस होता है इस्टिकली ऐस अ मेडिसीन ही में यूज करता हूँ पाक को अभी भी बिलिव नहीं हो रहा यहाँ पर पाक एक मास्क देखता है यह डॉक्टर को मास्क पहनने के लिए कहता है डॉक्टर मास्क पहनने के बाद इसे 100% कन्फरम हो जाता है कि यही सिरियल किलर है यह अब अपनी गन से डॉक्टर को मारने वाला होता है पर देवक उसे रोक लेता है देवग को छड़कता है और गोली चलाता है पर एक खिलोनों की गन होती है डॉक्टर कहता है कि यह क्या है देवग पार्क के पॉकिट चेक करता है पार्क के लॉकेट में लिखा होता है कि यह अलजाहिमर का पेशन्ट है पुराना Dir cooperative है पर इसे भूलने की बिमारी है तो इस पर कोई भी बिलियू नहीं कर सकता देवक आप hospital को call करता है और पार के son को भी call लगाता है पाक को hospital में लेकर जाते हैं अब देवक से डॉक्र बात करता है कि लबी इस किसी को भी इसके बारे में बताना मत देवक भी कहता है कि किसी को पता नहीं चलेगा और वहाँ से चला जाता है चावने पाक को कहा था कि और एक बुड़ा आदमी है जिसको जर्च में ढूड़नी पारा देवक उसका पता निकालता है और उसे ढूडनी के लिए जाता है उसकी घर पर उसकी dead body उसे मिलती है इस जगा पर देवक देता है कि old man का dog भी मर चुका है इस dog के मुँ में एक कपड़ा होता है देवक अपनी ही बिल्डी में एक आदमी के lock बदल रहा था तभी उसने उसकी pan देखी थी यह फटी होई थी और उसी band का कपड़ा इस dog के मुँ में है यानि कि वही आदमी serial killer है यह जब देवक देख रहा होता है तभी और एक police officer investigation करते करते यहां आ जाता है देवक यहां से भाग जाता है पर police officer को पता है कि यह देवक ही था देवक अपनी building में killer के घर बर पहुचाता है यहां जाकर सब और लोगों की तस्विरें इसे मिलती है police भी पीछा करते करते यहां आ चुका है देवक नहीं murder किये है ऐसा उसे लगता है और देवक को handcuff करता है देवक उस पर चिरता है गहता है कि फ़ले देखतो लो कि यहां आसपास क्या है डिरेक्ट्टू देवक पर बिलिव करता है यहां जो आदमी रहता है यह railway के यहां काम करता है देवक इस police को समझाता है कि अगर दूसरे police को तुने बता दिया तो सूख खत्रे में आ सकती है हमें उसके killer को ढूणना है दूसरे police को ना बताते हुए ही अब वो इस railway की हा जाते है देवक को गाड़ी में बैटने के लिए केक कर यह police आगे चला जाता है देवक गाड़ी में नहीं बैटता और खुद ढूणने लग जाता है यह आप उसे वा आदमी मिल जाता है देवक पन्ना लेकर उससे कहता है कि इनोसंड मत बनो मुझे पता है कि तुमने इस सब लोगों को मारा है एक killer देवक को मारने लग जाता है पुलिस वहा आता है पर पुलिस और इसकी भी fight होती है यह killer आगे निकल जाता है पुलिस बेहोस होता है पर देवक killer के पीछे भागता है killer रस्ते से जाही रहा होता है तभी एक गाड़ी उसे उडाग कर निकल जाती है देवक इस killer के पास पोचता है यह मर रहा होता है तो मरते मरते देवक को बता कर जाता है कि और एक killer है जिसने ये सब किया है नेक्स दिन देवक पुलिस को बताने कोशिश करता है कि और एक serial killer है पर अब serial killer मर चुका है और पुलिस को बहुत ही complicated लगता है तो इस idea को drop कर देते हैं हम पता है कि मेन पर serial killer ने हमला किया था देवक जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि मुझे please उस हमले के बारे में पताओ वो उसे killer को पकड़ने में help कर सकती है मेन भी uncomfortable होती है पर बात करने के लिए राजी हो जाती है ये कहती है कि जब उसने मुझे पकड़ा था कि उसका friend चाओ है जाते जाते हो देखता है कि पार्क के रूम में fool है और यही fool उसने डॉक्टर के पास देखे यहां डॉक्टर पर उसे शक जाने लग जाता है पार्क अभे भी कहे रहा होता है कि डॉक्टर ही था जिसने यह सब murder किये थे अब देख डॉक्टर के पास फोच जाता है वो डॉक्टर को कहता है कि मुझे चेक अप करवाना है डॉक्टर उसकी पर्स जब चेक कर रहा होता है तो देख देखता है कि इसकी 6 उंगलिया तो नहीं है पर इसकी उंगलियों पर एक mark है यानि कि डॉक्टर ने उसकी एक उंगली काट ली होगी डॉक्टर को एक अंफरंट कहता है डॉक्टर कहता है कि मुझे लगता है कि आप तुम जादा जीने नहीं वाले यानि कि डॉक्टर ही रियल सिरियल किलर था डॉक्टर देवक को बहुत मारता है उसके शेड में जहाँ वो ट्रग्स उगाता है उसमें और एक रूम होती है यहाँ पर सू भी है तो डॉक्टर सू के पास ही देवक को रखता है सू कुछ भी बोल नहीं पा रहे हैं डॉक्टर कहता है कि मैं इसे आप पैरलाइस करने वाला हूँ वो उसे मेडिसिन देखकर व इसके घर पर गया था पर इसकी फ्रेंड वहाँ के तुमने इसके फ्रेंड को भी मार दिया हमने रेलवे में काम करने वाला सिरियल किलर देखा है यह सिरियल किलर ओर लोगों को मार रहा था डॉक्टर ने जिस तरीके से 30 साल पहले लोगों को मारा था यही पैटन वो फॉल जाता है अब पाक के पास रियल गन होती है डॉक्टर बिलिव नहीं करता कि पाक के पास रियल गन है इस गन से पाक डॉक्टर का कान उड़ा देता है इस रूम में डॉक्टर के पास एसीड है यह एसीड इन दोनों पर भेकता है पाक डॉक्टर पर जफ़क पड़ता है वो द दर गया था यही चीज़ों से खाती थी और इसी वज़े से अब कुछ भूलना जाता था यही रीजन था उसे अलजाइमर होने के लिए अब यह दोनों यह दूसरे को बहुत मारते हैं डॉक्टर पार्ग पर गोली चला देता है पार्ग वही गिर जाता है और डॉक्टर अब से रोक लेता है वो कहता है कि हमें इसे पुलिस में देना चाहिए हम अगर इसे मारेंगे तो हमें और उसमें कोई भी फरक नहीं रहेगा अब थोड़े दिन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जेल में है पाक 30 साल पहले कुछ करने पाया था पर वह अब खुश है उसने सही से बदला अब ले लिया है देव भी बहुत इंजरोड हो चुका था तो हस्पिटल में है उसे देखने के लिए मिन और सु दोनों आई हुई है यह हमेशा से अकेल आई था पर अब इसे हेल्प करने के लिए सु और मिन ये दोनों है यही मूवी एंड हो जाती है अगर आप को पजय시면 के लिए दुकता माली नवी दोनों दोनों आप एंप य झाल झाल